हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को आप ड्राइविंग licence के लिए अपॉइंटमेंट कैसे ले सकते हो, डीएल अपॉइंटमेंट कैसे ले सकते हो, इसकी कंप्लीट प्रोसेस मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो डीएल अपॉइंटमेंट ड्राइविंग licence के लिए अपॉइंटमेंट लेने के लिए आप लोगों को Sarathi dot Parivahan dot G O dot in इस वेबसाइट पर आना है। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ड्राइविंग licence बनवाने के लिए आप लोगों को पहले लर्निंग licence बनवाना पड़ता है और लर्निंग licence को वन मंथ कंप्लीट होने के बाद आप लोगों को इधर देख सकते हो अप्लाई फॉर ड्राइविंग licence आपको करना है। तो ये दोनों स्टेप है वो मैंने कंप्लीट कर लिया है और अभी आपको क्या करना है, एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करना है। उसके बाद क्या करना है आपको, एप्लीकेशन स्टेटस पे जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी आपका ड्राइविंग licence का एप्लीकेशन नंबर है, ड्राइविंग licence का एप्लीकेशन नंबर वो डालना है। उसके बाद जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ आपको इधर मेंशन करना है। उसके बाद नीचे कैप्चा दिया, वो कैप्चा आपको जैसे कैप्चा दिया हुआ है कैपिटल स्मॉल वो आपको इसमें डालना है। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपका डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा, आरटीओ नाम, एप्लीकेशन नंबर, सब डिटेल्स आप इधर देख सकते हो। और साइट में देख सकते हो आपका application reference slip, application form, self declaration form आप इधर से डाउनलोड कर सकते हैं। आपके ऑल फॉर्म है वो इधर से आप डाउनलोड कर सकते हैं आसानी से। तो नीचे आना है आपको। नीचे आने के बाद इधर देख सकते हो, इधर फिल एप्लीकेशन डिटेल्स हमने जो ड्राइविंग licence का एप्लीकेशन वो कंप्लीट कर लिया। उसके बाद फ़ी पेमेंट भी कर लिया। आपको पहले एप्लीकेशन कंप्लीट करना है, फ़ी पेमेंट करना है और उसके बाद थर्ड स्टेप है DL slot book, driving licence के लिए अपॉइंटमेंट लेना है। तो उस प्रोसीड पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद क्या करना है, एप्लीकेशन नंबर या लर्निंग licence नंबर दोनों से भी आप कर सकते हो। तो इधर मैं एप्लीकेशन नंबर पे क्लिक कर लेता हूँ। एप्लीकेशन नंबर इधर आपको ऑटोमेटिकली आ जाएगा, अगर नहीं आया तो आपको डालना है। एप्लीकेशन डेट ऑफ बर्थ, जो भी एप्लीकेंट है उसका डेट ऑफ बर्थ और उसके बाद वेरिफिकेशन कोड जो दिया हुआ है वो सेम आपको मेंशन कर देना है। वेरिफिकेशन कोड डालने के बाद आप लोगों को सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे आपका डिटेल्स फिर से देखने को मिल जाएगा। उसके बाद नीचे आना है, देख सकते हो इशू ऑफ ड्राइविंग licence के लिए हमने अप्लाई किया है। उसके बाद नीचे आने के बाद आपको मोटरसाइकिल विद गियर इसके ऊपर बॉक्स पे टिक लगाना है। उसके बाद प्रोसीड टू बुक पे आपको क्लिक करना है। प्रोसीड टू बुक पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो देख सकते हो आपके सामने कैलेंडर आ जाएगा। तो कैलेंडर में जो भी आपको डेट लेना है, अपॉइंटमेंट लेना है, जिस भी डेट को आपको जाना है वो डेट आपको लेना है। तो देख सकते हो जो ग्रीन में दिया है स्लॉट अवेलेबल दिया है, नो स्लॉट, रेड में नो स्लॉट अवेलेबल, तो आप देख सकते हो। तो जो ग्रीन में दिया हुआ है वही आपको सिलेक्शन करना है। तो मैं इधर चौदह तारीख इधर सिलेक्ट कर देता हूँ। जैसे चौदह तारीख पे सिलेक्ट करेंगे तो आपको ऊपर डेट देखने को मिल जाएगा। इधर देख सकते हो ऊपर आपने डेट सिलेक्ट कर लीजिए लिया है। उसके बाद नीचे आपको टाइम स्लॉट देखने को मिल जाएगा, किस टाइम में आपको उधर जाना है वो टाइम आपको इधर सिलेक्ट करना है। तो इधर देख सकते हो मैं इधर एक से दो, दो बजे के बीच में इधर टाइम सिलेक्ट कर लेता हूँ। जो भी आपको टाइम चाहिए वो सिलेक्ट करना है। उसके बाद टाइम सिलेक्ट करने के बाद इधर आपको नीचे देख सकते हो चौदह तारीख लिया और टाइम भी लिया, स्लॉट बुक स्लॉट पे क्लिक करना है। जैसे बुक स्लॉट पे क्लिक करेंगे तो आपका जो भी मोबाइल नंबर है उसके ऊपर एक ओटीपी आ जाएगा, सिक्योरिटी कोड आ जाएगा, वो सिक्योरिटी कोड इधर डालना है। तो मैं इधर डाल देता हूँ। उसके बाद सबमिट पे आपको क्लिक करना है। सिक्योरिटी कोड डालने के बाद सबमिट पे क्लिक करना है। फिर से आपका एप्लीकेशन एप्लीकेंट का जो नेम है वो दिखेगा, आरटीओ दिखेगा, मोबाइल नंबर दिखेगा, क्लास ऑफ व्हीकल कौन सा है और डेट कौन सा लिया था आपने और टाइम क्या है वो देखने को मिल जाएगा। वो आपको कंफर्म करना है, कंफर्म टू स्लॉट बुक पे क्लिक करना है। तो जैसे कंफर्म टू स्लॉट बुक पे करेंगे तो देख सकते हैं आपका जो अपॉइंटमेंट है वो सक्सेसफुली हो चुका है, अपने अपॉइंटमेंट इधर लिया है। तो इसका आपको एक प्रिंट लेना है, इसमें आपका टाइम डेट भी मेंशन है और टाइम भी मेंशन है। तो आपको प्रिंट पे क्लिक करना है। ये अपॉइंटमेंट लेटर है वो आपको आरटीओ लेके जाना है, जिस भी डेट है, डेट है आपका जो भी डेट, उस डेट को आपको आरटीओ लेके जाना है। तो इसको मैं सेव करके ले लेता हूँ। ये आपको कंपलसरी डॉक्यूमेंट लेके जाना पड़ता है, payment slip, application form, payment slip, application form, appointment letter, learning licence, ये डॉक्यूमेंट उधर लगते हैं। तो इस तरह से आप ड्राइविंग लाइसेंस के लिए फ्रेंड्स अपॉइंटमेंट ले सकते हो। वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को Subscribe करना। अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन है तो आप Instagram पे मुझे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।